स्टूडेंट्स, आज के इस video में हम देखने वाले हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 1.4। इससे पहले के video में हमने आपको दो सॉल्व एग्जांपल बताए थे और एकदम सिंपल अंदाज में बताया था। अगर आप हमारे वीडियोस देख रहे हैं तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी सॉल्व करते वक्त। तो बहुत ही सिंपल एंड इजी मेथड से हम आपको बता रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर प्रैक्टिस सेट नंबर 1.4 के अंदर क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2, ये दो क्वेश्चंस तो जैसे हमने एग्जाम्पल्स बताए थे आपको वैसे ही हैं। तो आज मैं क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 4 लूंगा। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 3 को सॉल्व करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा video. तो सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 3 से स्टार्ट करेंगे। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर 3। अब यहाँ पर क्वेश्चन को किस तरीके से लिखना है, अगर आपने हमारा पिछले video नहीं देखा है तो वो video को आप देख लीजिए। उस video में आप बहुत ही आसान अंदाज में हमने आपको समझाया है। तो चलिए इस क्वेश्चन को मैं इस तरीके से लिखूंगा। अब जैसे यहाँ पर 27 अपॉन x माइनस 2 है, तो इस equation को हम इस तरीके से लिखेंगे 27 into 1 upon x minus 2 plus 31 into 1 upon y plus 3 is equal to 85। और दूसरी वाली equation को हम इस तरह से लिख सकते हैं 31 into 1 upon x minus 2 plus 27 into 1 upon y plus 3 is equal to 89। Okay student, clear है यहाँ तक? नाउ अब हम यहाँ पर अज्यूम करेंगे 1 अपॉन x माइनस 2 को m लेंगे और 1 अपॉन y प्लस 3 को हम n फर्ज करेंगे। लेट मैं लिखूंगा let 1 upon x minus 2 is equal to m and 1 upon y plus 3 is equal to n। Okay, clear है यहाँ तक? नाउ जो equation है, ये वाली equation किस तरीके से हो जाएगी, आपको क्या करना है, 27 एज इट इज लिखना है, तो 27 एज इट इज लिखेंगे। 1 अपॉन x माइनस 2 की जगह आपको क्या रखना है, m रखना है, तो मैं 1 अपॉन x माइनस 27 m हो जाएगा ये, प्लस 31 का 31, और 1 अपॉन y प्लस 3 की जगह आपको क्या रखना है, n रखना है, तो ये हो जाएगा 31n is equal to 85। Okay, अब equation जो रहेगी वो हो जाएगी 31m plus 27n is equal to 89। Okay student, इसको हम equation नंबर 1 बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे equation number. Okay, so after observing these two equations, observe that the coefficient of m in the first equation is coefficient of n in the second equation, यानी कि m का जो कोफिशिएंट 27 है वो दूसरी equation में n का कोफिशिएंट है, और उसी तरह n का जो कोफिशिएंट 31 है वो दूसरी equation में m का कोफिशिएंट है। Special type of simultaneous equation है। इसको सॉल्व करने का मेथड भी हमने आपको बताया था, तो वो भी हमारा video मौजूद है, वो video आप देख सकते हैं।
तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, एक मरतबा इसको प्लस करेंगे, एक मरतबा इसको माइनस करेंगे। तो मैं लिखूंगा adding equation one and two, add equation one and two. Okay, तो equation नंबर वन लिख लेता हूँ और टू भी लिख लेता हूँ। ये हो जाएगा twenty seven m plus thirty one n is equal to eighty five and thirty one m plus twenty seven n is equal to eighty nine. तो हम क्या कर रहे हैं स्टूडेंट्स, ऐड कर रहे हैं इसको। चलो इसको हम ऐड करेंगे। ये हो जाएगा twenty seven plus thirty one यानी कि fifty eight m plus fifty eight n is equal to nine plus five fourteen, eight plus eight sixteen plus one seventeen, one seventy four. Okay student, now student observe this equation 58m plus 58n is equal to 174। अगर इस equation को 58 से हम डिवाइड कर देंगे तो किस तरीके से किया जाएगा, 58m upon 58 plus 58n upon 58 is equal to 174 upon 58। 58 से हम इसको डिवाइड कर देंगे। तो 58 से जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा 58 वन ज़ा 58, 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 58 थ्री ज़ा 174। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा m plus n is equal to three. Okay student, इसको हम equation नंबर थ्री का नाम। अब हम क्या करेंगे, equation नंबर थ्री मिलने के बाद अब ये equation नंबर वन और टू जो है इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो मैं फिर से लिखता हूँ यहाँ पर subtract equation two from equation one, यानी कि equation वन में से टू माइनस करेंगे। तो equation नंबर वन है twenty seven m plus thirty one n is equal to eighty five और equation number two is thirty one m plus twenty seven n is equal to eighty nine. यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, माइनस कर रहे हैं। तो मैंने आपको बताया था जब हम दो equation का माइनस करते हैं तो साइन क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। तो ये माइनस साइन हो जाएगी, ये भी माइनस साइन हो जाएगी, ये माइनस। चलिए सब्ट्रैक्ट करते हैं। थर्टी वन में से ट्वेंटी सेवन माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा minus four m plus four n. Eighty nine में से एटी फाइव माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा minus four. Okay, now divide both the side by four. Four से हम डिवाइड कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, आप लिखेंगे divide both the sides by four. Four से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा minus four m upon four plus four n upon four is equal to minus four upon four. Then ये हो जाएगा, ये फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, ये जो है कैंसिल हो जाएंगे तो आपको मिलेगा minus m plus n is equal to minus one. इसको हम equation नंबर फोर देंगे। Okay students, now equation number three हमें मिल गया है और equation नंबर फोर भी मिल गया है। तो equation नंबर थ्री और equation नंबर फोर को लेकर हम सॉल्व करेंगे। This is equation number three and this is equation number four. Now solving both the equation three and four. अब देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर मैंने equation नंबर थ्री भी लिख ली है, equation नंबर फोर भी लिख ली है। अगर आप दोनों को ऑब्जर्व करेंगे तो ये m और ये माइनस एम ये कैंसिल हो जाएगा। ओके, तो मैं लिखता हूँ add equation three and four. Okay, three और फोर को ऐड कर देंगे तो मैं ऐड करता हूँ m plus n is equal to three minus m plus n is equal to minus one. जब हम ऐड करते हैं तो साइंस के अंदर कोई चेंज नहीं होता है, तो ये m प्लस का और m माइनस का ये कैंसिल हो गया, एंड n और n ये हो जाएगा two n, three minus one ये हो जाएगा two, then n is equal to what, two upon two, then n is equal to one. Okay, अब ये n का वैल्यू equation नंबर थ्री या equation नंबर फोर में हम रखने वाले हैं तो आपको m का वैल्यू मिल जाएगा। तो आप लिखेंगे put n is equal to one in equation three. Equation three है m plus n is equal to three. अब n का वैल्यू हमें वन रखना है, then m plus one is equal to three, then m is equal to three, this plus 1 will become minus 1. Okay, then m is equal to 3 minus 1 2. Now we got the values of m and n. M का वैल्यू मिल गया है टू और n का वैल्यू मिल गया है one. But we know that m का वैल्यू जो है वह है 1 upon x minus 2 और n का वैल्यू है 1 upon y plus 3. तो हम m की जगह पर हम लिख सकते हैं, यहाँ पर आप लिखेंगे but m is equal to 1 upon x minus 2 and n is equal to 1 upon y plus 3. तो m की जगह पर x 1 upon x minus 2, 1 upon x minus 2 is equal to 2 हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा 1 upon y plus 3 is equal to 1 हो जाएगा। ओके स्टूडेंट, क्लियर है? अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आए तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Then 1 is equal to this x minus two को हम यहाँ पर लाएंगे तो ये हो जाएगा 2 ब्रैकेट के अंदर x minus two, then 1 is equal to 2 को अगर x minus two से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस फोर। अब 4 को मैं इधर लाता हूँ तो ये हो जाएगा 1 plus four is equal to two x, then five is equal to two x. Now x is equal to five by two. X का वैल्यू आपको फाइव बाई टू मिल गया है। अब ये वाले सेक्शन को हम सॉल्व करेंगे। 1 upon y plus three is equal to one है तो मैं क्या करता हूँ one is equal to one, ये y plus three equal to sign के राइट हैंड साइड चले गया तो उसके मल्टीप्लाई में आ गया। Then one is equal to one को y प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करें तो y प्लस थ्री ही मिलेगा। This three will come here, then it will become minus three, then y, then y is equal to 1 minus 3 minus and y is equal to minus. Okay student, तो y का वैल्यू मिल गया माइनस टू और x का वैल्यू मिल गया फाइव बाई टू। तो आप लिखेंगे the solution of given equation is x is equal to five by two and y is equal to minus. Okay, clear है student? Now we will move towards the next question.